जनपद में तेजी से नदियों का जलस्तर कम हो रहा है जिसके संबंध में एडियों फाइनेंस वा प्रभारी अधिकारी आपदा राजी इशकुमार सिंग ने बताये कि जनपद में बाड की इस्तिती समाप्ति की ओर है अभी राप्ति नदी का जलस्तर कुछ बढ़ा है जिसकी कारण बढ़ाल गंज के कुछ गाओं अभी भी बाड से प्रभावित हैं उमीद है कि दीपावली तक पूरा जनपद बाड की इस्तिती से बाहर हो जाएगा उन्होंने बताए कि जितना भी बाड प्रभावित है उसमें जनप्रतिनीधियों के द्वारा राहत सामागरी का वित्रन करवाय जा रहा है इस संबन में कुरकपूर्यों से बात करते हुए एडियम फाइनेंस वा प्रभारी अधिकारी आपदा राजेस कुमार सिंग ने कहा करता है नमस्कार मैं राजेस कुमार सिंग एडियम फाइनेंस हूँ प्रभारिय दीकारी आपदा हूँ जन्पद में बाड की सिती लगभग समाप्ती की ओर है अभी राप्ती का पानी थोड़ा सा बढ़ा हुआ है जिसके कारण बढ़ाल गन छेतर के कुछ गाउं अभी भी प्रभावित हैं और मेरा आनुमान है कि दिपावली तक लगभग समपूर जन्पद बाड की सिती से बाहर हो जाएगा जितना भी बाड़ प्रभावित छेतर थे उनमें मानी जन्प्रतिजिदियों की उपसिती में रासन सामगरी का वित्रण, रासन किट का वित्रण और अन्य जो भी आविशक वस्तुएं हैं उनका वित्रण कराया जा रहा है